आप सभी को मेरी नमस्ते और जैहिंद मेरा नाभास से नहीं है और वर्बल मैद बाइबास से नहीं में आप सभी का स्वागत है आप लोग मुझे ठीक से सुन पा रहे हैं और किसी बिलेटी में ठीक है तेकिन अभी प्री एक्जाम आ रहा है तो जब आनलिसिस किया तो जो जीके है वो एक बहुत इंपोर्टेंट डॉल प्ले करता है प्रीके टाइम पर और जीके का ऐसा होता है कि एससी की जो जीके आ रह करें ठीक है अगर हम देखें या फिर अगर यूपी एसाई में जो जीके आई थी या एटीसी ठीक है तो उसमें जीके में एक चीज़ कॉमन मिली हमें कि सेंसस 2011 में हुआ था ठीक है उसके बाद नहीं हुआ तो इसके उपर कोशन ज़रूर आते हैं और डी ट्रिपल एसबी में तो एक शिफ्ट में मिनिममम दो तीन-तीन कुशन है सेंसस पे दो कुशन तो है तो आपका ऐसे सी के लिए भी बहुत इंपोर्टेंट है यह तो इसके लिए कवरेज बनाए कंप्लीट ठीक है तो शुरुबात करेंगे सबसे पहले स्लोगन पर स्लोगन है आपका आर सें है ठीक है हर एक शिफ्ट में कोशन पूचा जाएगा फर्स्ट सिंक्रोनस सेंसस ऑफ इंडिया जो आया था 1881 लॉड रिपन के टाइम की बात है ठीक है उसके बाद देखो यह गवर्मेंट की वेबसाइट पर जितना भी डेटा है ना वो सब गवर्मेंट की वेबसाइट स से डेटा उठाना पड़ा ठीक है तो अब यह बता रहे है कि कितने स्टेट्स काउंट हुए थे मतलब कितने स्टेट्स इंक्लोड हुए थे सेंसस में 35 डिस्ट्रिक्ट 640 हुए थे ठीक है वहला कुशन आ चुका है इंपॉर्टेंट सब डिस्ट्रिक्ट हैं टाउंस हैं इनुमरेशन, इन ब्लॉक्स, मिलियंस में दे रखा है, हाउजोल्ड्स दे रखे हैं ये ठीक है उसके बाद पॉपुलेशन वाइस जो डेटा है वो देख लो आप स्टेट में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है वो उत्तर प्रदेश में सबसे लोएस जो है वो सिख्यम हैं, यूटी में सबसे हाइस पॉपुलेशन दिल्ली में सबसे लोएस लक्षेदी बिश्चरम में है डिस्ड्रिक में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन थाने डिस्टिक में है और सबसे लोएस ते दिबांग वैली अरुणαचल प्रदेश में बात करें तो हाइस वो चीज आपको दी जा रही है, ठीक है, काफी ये भी लेकिन 40 के करीब स्लाइड है, ठीक है, अब आपने बोला density wise अगर मैं बात करूँ, तो सबसे यादा जो कम जगे पे जादा लोग अगर रहते हैं, तो state wise बिहार सबसे यादा है, सबसे लोएस्ट अरुनाजल प्रदेश यूटी सबसे यादा इस दिल्ली और लोएस्ट अंदमान निकोबार, district wise नौर्थ इस्ट दली और दिबांग वैली अरुनाजल प्रदेश, जो है लोएस्ट डिस्ट्रिक में, लिटरसी रेट की अगर बात करें, state में सबसे यादा लिटरसी साक्षरता अगर देखें, लक्षदीप है, और लोएस्ट की बात करें, तो दादरा इन आगर हवेली है, ठीक है, और अगर मैं district की बात करता हूं, तो सर्चिप, मिजोरम, सबसे ज़्यादा पड़े लिखी लोग वहीं पर है, district में, district की बात करें, और अलिराजपूर, मध्यप्रदेश के लोएस्ट सिटी की बात करें, सिटी के हिसाब से भी differentiation होता है, तो एजवाल मिजोरम और संबल उतरपतेश, ठीक है, हाइस्ट सेक्स रेशो की बात करें, मतलब लड़कियां जादा as compared to boys, यानि 1000 boys पे कितनी girls हैं, उसके हिसाब से देखें, तो स्टेट में सबसे ज़्यादा केरिला है, और लोएस्ट में हरियाना है, यूटी की बात करें, तो पुड़ुचेरी और हाइस्ट है, और लोएस्ट आपका दमन एंडिव, district की बात करें, माहे district पुड़ुचेरी का, यह हाइस्ट है, और लोएस्ट की बात करें, तो दमन है, सिर्फ दमन, दमन एंडिव नहीं, दमन टिक है डिस्टिक्ट में सिटी की बात करें तो केरला का कोजी कोड़े और अगर लोईस्ट की बात करें तो भिवांडी महरास्त ठीक है उसके बाद लार्जेस्ट ट्राइबल अगर हम बोलें के शहरी करंट शहरी करंट हिंदी स्पोकन जो हमारे देश में वह इतने परसेंट लोग हैं टोटल परसेंटेज ऑफ मुस्लिम यह डेटा सारा बहुत मुस्लिम की परसेंटेज 14.2 है टोटल परसेंटेज ऑफ हिंदू 79.8 पॉपलेशन डेंसिटी पर किलोमेटर के हिसाब से 382 परसन रहते हैं टोटल फॉरेस्ट कवर इस पर भी कोशन आ जाता है हंडेट परसेंट 21.05 परसेंट है लाइफ एक्स हाइस्ट लाइफ एक्सपें काओं के लोग हैं सबसे जादा उसके हिसाब से पॉपलेशन और शैर के हिसाब से यहां पर है महारास्ट में काओं के हिसाब से उत्रपरदेश में अर्वन पॉपलेशन हमारे पूरे देश में कितनी है 31.15 परसेंट पॉपलेशन ग्रोथ रेट दोहजार एक में लास्ट जब सेंसर दो था उसके बाद अगर हम बात करें तो 17.64 परसेंट ग्रोव हुआ है पॉपलेशन की बात से लिटरसी रेट की अगर हम बात करें इतने पड़े लिखे लोग है अभी आगे चलके बताया जाएगा आपको कि कितने साल का जो बच्चा होता है अगर उसको पढ़ना लिखना आता है तो उसे हम लिटरेट बोलते हैं कोशन है आगे ठीक हैं आदमि देटा हमने लिए है यह गवर्मेंट की वेबसाइट से लिए है ठीक है तो यह अगर चैलेंज करना होगा तो आप कर सकते हो चाल्ड सेक्स रेशो मतलब जो बच्चों में जो बच्चों की पॉपलेशन है उसमें बॉइस की पॉपलेशन पे 914 गर्स की पॉपलेशन है मतल कर रहता कि अर्बन अर्बन में क्या रिश्व है अभी आगे आएगा ठीक है अब कोशन की बात करेंगे अकॉर्डिंग टू स्टैंडर्ड सेंस डेफिनेशन जो जो डेफिनेशन होती है में वर्कर की वो क्या होती है तो आपका आंसर इसका यह ऑप्शन है सारी के एक में वर्कर वो होता है जो लेस देन 183 डेस काम करता है या फिर छे मेने काम करता है उससे कम काम करता है इस तरीके से चार आपको आंसर दिखा देता हूँ आंसर है सीधा-सीधा ये एक ऐसा मतलब मेन वर्कर उसको उस आजमी को बोला जाता है जो वर्क करता है अट लीस्ट 183 डेज के लिए और 6 मन्थ इन ये अट लीस्ट इतना तो करना ही चाहिए इससे जादा करेगा तब भी वो मेन वर्कर में आता है एक और कुश्चन है ठीक है अब बोलाए कि विच ग्रूप ऑफ स्टेट दस शो दा ascending order of the population based on the census मतलब ascending order में लिखना है ascending order में अगर आप देखोगे तो सबसे चोटा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा आपको बताया था उत्रप्रदेश की जो population है वो सबसे जादा है उसके बाद अगर हम देखेंगे महारास्ट बिहार और वेस्ट बंगाल option के इसाब से आपका यह answer है और भी changes हो सकते है इस टाइब पे questions में बट यह आपका question है आयाव है तो हो सकता है repeat कर देगे which of the following is true with respect to census in India इन में से कौन सा true है with respect to census in India the first census was conducted in India non-synchronous injury in different part in in 1875 dr. M Vijay Nunni is the present registrar general and census commissioner India the census act was enacted in 1948 dr. Vivek Joshi was the first registrar general of India अब इन में से कौन सा true है ठीक है तो answer है यह ठीक है 1948 अब इसके बाद यह question है कि when was the first census atlas of 1961 published यह आपका answer है 1968 यह सबसे पहले का answer है दूसरे का answer है what was the population question है what was the population of India as per first census conducted in 1951 after independence population देको डिरेक्ट पूछ रखे तो इसका भी answer यह आएगा यह पाट ठीक है रट्टा मार लो और कुछ नहीं है तीसरा what is the total population of India according to census total population of India की बात करें तो तो बारा सो दस पॉइंट टू मिलियन ठीक है अगले की बात करते है अगले की बात करते हैं as per census 2011 which state ranked at number 8 with the population of देको 8th का population पूछी है आपके दिमांग में आ सकता है 7th पूछेंगे यह पूछें यह पूछें तो सब कुछ याद करना आप this is nothing to impossible एक तरीके से nearest to impossible तो that's why हम क्या करेंगे जो आए वे कोशन है बस वो करेंगे तो आपने बला के 8th नंबर पे इतनी population से राजिस्तान है ठीक है उसके बाद where was the first complete census of India city conducted by Henry Walter in 1830 आप कहा अंसर आएगा यहाँ पर दक्का यहाँ पर हुआ था ठीक है according to 2011 census any person जिसकी age dash या उससे ज्यादा है और उसको पढ़ने और लिखना आता है तो उसको लिटरेट बोला जाता है तो option का answer 7 मैंने बता है ता आगया आएगा ठीक है as per census 2011 what was the sex ratio of urban population यह वाला answer है 946 ठीक है overall 940 है और अगर हम child sex ratio की बात करें तो 914 ठीक है next आपने बोला which state is in ंडिया has the highest the cattle growth मतलब 10 साल की growth की बात कर रहा है population में सबसे ज़्यादा किस की हुई है तो answer है इसका में घाले ठीक है तश्किये 10-year growth की बात हो रही है ठीक है as per India census 2011 which of the following language after Hindi spoken by the maximum कौन से लेंगविज हिंदी की बात सबसे ज़्यादा पूछी जाती है बोली जाती है तो आपका आप तक ये content पहुचाने के लिए वीडियो बना रहे है और कुछ नहीं और कोई पर्पस नहीं है ताकि आप at least इसको रट ले ठीक है और इसके बाद हाँ as per as per census figure 2011 which of the following state has the highest second highest percentage contribution contribution to the total growth of the population of India सबसे जादा जो अगर उसकी बात करें तो second number पर बिहार है ठीक है ना population में बात करें सबसे नमबर बन पर क्या थी उत्तरप्रदेश ठीक है next question कौनसी state ऐसी है जिसमें least growth of population हुआ है 2001 से 2011 में सबसे जादा जो population कम बढ़ी है वह हिमाचल प्रदेश में बढ़ी है ठीक है इस सारे कोशन आयवे कोशन है सारे e to z which of the following union territories has the top population growth rate इसका answer है दादरा और नागर हवेली सबसे जादा ग्रोथ यहां पर हुई है population में ठीक है उसके बाद next question है कि number of village in India जो है 2011 के साब से वन स्टेंज वन स्टेंज थाउजन तिन थाउजन लैग शिक लैक फॉटी थाउजन और शिक लैक फिफ्टी थाउजन के बीच में ठीक है next according to census 2011 which of the following the third most populated urban agglomeration ठीक है सबसे ज़्यादा अगर अबादी वाला शहर का सम्हू कौन सा है और उसमें third most की बाद और यह तो third most में कॉलकता है next census is conducted under the provision of census act 1948 as per constitution of India and this data is collected every year every dash year question में आएगा every dash year तो हर दस साल बाद हर दस साल बाद पता नहीं 2021 वाला क्यों नहीं हो I have no idea अगर आपको बता है तो comment section बताना उसके बाद according to census of 2011 which of the following as the second highest literacy rate in India सबसे ज़्यादा तो केरिला में है second number पे अगर हम बात करें तो लक्ष्वदीब ठीक है उसके बाद next question के as per census 2011 तो percentage of minorities minorities जो सबसे ज़्यादा मतलब minorities जो इंडिया में है वो कितने percent है 19.3 यह है minorities ठीक है इसका अंसर ता लक्षवदीब और इसका अंसर ता दस साल बात ठीक है आगे चलते हैं as per census 2011 the percentage of Christian कितने है हमारे देश में 2011 census के हिसाब से 2.3 ठीक है उसके बाद इसने दे रखा है next question के as per 2011 census the schedule cast castes work dash of the country population आपका अंसर है 16.6 ठीक है उसके बाद कौन कंड़क्ट कराता है ministry of home affair कंड़क्ट कराता है ठीक है उसके बाद एक और आखरी question है इस वाले question का दे रखा है के पार्स कितने है अगर इंडिया की बात करे तो 57,264 second वाला option तो I hope के यह जो data इसमें क्या करगा है previous year के question डाल रखे हैं और mostly वो question है जो आपके SSC, CGL, CHSL, selection post ठीक है अभी जो selection post हुआ था उसके भी 11 के करीब question है जो भी हाल फिलाल में हुआ था census 2011 पे question है उसमें में आते हैं RRB ठीक है और आपका UPSI और आपका DSSS भी इन सब के include कर दीए question ठीक है और यह सब data आपको रट लेना है बार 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 देखते रहना रट जाएगा और कुछ नहीं है अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज इसको लाइक ज़रू करना और जो भी इसमें correction अगर आपको ऐसा लगता है comment section में आप डाल सकते हैं ठीक है और thank you so much session डिस्मेंश को अबड़